नमस्ते फ्रेंड्स, रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं सबको। और ऐसे दिन पे मुझे सिखाने में बहुत मजा आता है। मैं सोचती हूँ आप लोगों को आज कुछ ऐसा नया सिखाऊं जो आप लोगों के भी काम में आए। और लेट्स सी, छोटी चीज है और मैं इसे काफी टाइम से यूज कर रही हूँ, काफी बरसों से यूज कर रही हूँ। उसको थोड़ा मॉडिफाई भी किया है मैंने। इसमें मैं यूज कर रही हूँ एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज EMA 61। ये एक फिब बेस मूविंग एवरेज है, 61.8 का रेशियो जो गोल्डन रेशियो होता है उसी के हिसाब से मैंने ये चूज किया है 61.8। अब 61 लिया है या और 62 क्यों नहीं लिया है वो ऐसा कुछ नहीं है, 61.8 तो ले नहीं सकते इसलिए 61 ले लिया। और 61 लो या 62 लो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और पड़ेगा तो बहुत ही छोटा सा फर्क पड़ेगा। I don't think it will have a big impact. मैंने यूज किया है, मुझे कोई फर्क नजर नहीं आया, बट 61 मुंह पे बैठा हुआ है बिकॉज ऑफ 61.8, तो बस वही यूज कर लिया। आज तक मैं इसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में ही यूज करती आई हूँ और नॉट एज अ ब्रेकआउट। मतलब ब्रेकआउट तो है ही है, लेकिन उसके साथ अगर RSI को भी मिक्स कर दे तो बहुत अच्छा काम करता है। पर्टिकुलरली मैं इसे ज्यादा यूज करती हूँ छोटा मोटा इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, फॉर निफ्टी पर्टिकुलरली। निफ्टी की इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए मैं इसे जिस ढंग से इसको थोड़ा मॉडिफाई किया है इन दिनों में, वो मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो इसके बेस पे आप कॉल पुट जो भी ट्रेड करना चाहे वो भी कर सकते हैं, और रिक्वेस्ट तो वही रहेगी कि वही करिए जिससे रिस्क कम हो। प्रैक्टिस कीजिए पहले पेपर पे और फिर बाद में, क्योंकि सीखते ही डायरेक्टली अगर हम ट्रेड करते हैं तो वो कॉन्फिडेंस हमारे में आता ही नहीं है, कभी नहीं आएगा। लेकिन सीख के थोड़ा सा उसे देखें, समझे, थोड़ा बैक टेस्ट तो नहीं करती हूँ मैं, क्योंकि बैक टेस्ट पहले कर लिया और बहुत बार ऐसा देखा है कि बैक टेस्ट में तो वो चल जाता है लेकिन फ्रंट में नहीं चलता है। इसलिए फ्रंट में क्या करती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ छोटा छोटा ट्रेड लेके और उसे समझने की, इतना छोटा कि मतलब उसका लॉस जो है वो इतना छोटा रहेगा ना कि पता भी नहीं चलेगा, बस वैसा वाला ट्रेड करके देखना पसंद करती हूँ। तो चलिए आइए मैं आपको 61 के मूविंग एवरेज को दिखाती हूँ।
अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं, मतलब आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के बारे में सीरियस हैं और आप जैसे ही सीरियस ट्रेडर्स के लिए मैं लेकर आई हूँ मेरा नाइन डेज़ का Technical Analysis Mentorship Program, जो कि थर्टीन्थ मई से शुरू हो रहा है। इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ लाइव मार्केट को भी एनालाइज करूंगी, अपने ट्रेडिंग सेटअप शेयर करूंगी और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपके सारे डाउट्स सॉल्व करूंगी। इसमें आपको पर्सनली भी मिलने का मौका मिल सकता है, जहां पे आप डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं मेरे साथ में। प्रोग्राम की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो जल्दी से ये मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए एनरोल करिए। चलिए अब वापस वीडियो में चलते हैं।
तो ये हमारा निफ्टी का चार्ट है। डोंट वरी, मैं साथ में ये भी बता के जाऊंगी कि कल का मार्केट अगर ऐसा खुला तो आप, मैं क्या करूंगी, वो मैं आप लोगों को जरूर बता के जाऊंगी। ओके, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक इंडिकेटर है ईएमए, वो डालेंगे, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, और ये हमने डाला। ये बाय डिफॉल्ट 61 क्यों पकड़ रहा है, क्योंकि वो मैंने सेटिंग की हुई है, नहीं तो ये 9 पकड़ता है। और फिर हम यहाँ पे आके, जैसे यहाँ आपको बता दूं जो लोग पहली बार यूज कर रहे हैं, ये सेटिंग्स का है, सेटिंग्स पे आके 61 मेरा इस और डिफॉल्ट सेट किया हुआ है, सेव एज डिफॉल्ट, इसलिए मैंने जब भी डालती हूँ वो 61 आता है। It is one of my favourite moving average and I use it at support and resistance. अगर सामने भी आप देखें तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस का कितना अच्छा काम कर रहा है। ठीक है, कहीं कहीं पे इसने डिस्टर्ब किया है, लेकिन जब चला है तो अच्छा चला है, और यहाँ पे फिर स्टॉप लॉस हिट होते हैं तो हिट होते हैं। मैं फिर वो टाइम पे सेकेंड थॉट देती ही नहीं हूँ। और पहली बात, जब स्टॉप लॉस हिट तो हिट, क्यों कि छोटे से लॉस में निकल जाना मेरे लिए वो ही समझदारी का काम मैंने इतने सालों में सीखा है। मैंने भी बड़े लॉस दिए, देने के बाद समझ में आया कि छोटे लॉस में निकल जाना बहुत अच्छा है, उम्मीद पे बड़ा लॉस करना, कभी तो हमारा स्टॉप लॉस हिट होके भाव वापस भी आ जाते हैं, आते हैं, आने दीजिए, वापस देखेंगे। तो यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, फिर वापस यहाँ से नीचे आया, फिर से ट्रेड ले लेंगे, ऐसी क्या बात है।
और फिर चलते जाओ चलते जाओ। इस तरह से करती हूं मैं, तो मैं इसे सिर्फ सपोर्ट और रेजिस्टेंस के हिसाब से यूज करती हूँ। अब सबसे पहले मैं इसे इंट्राडे में कैसे यूज करती हूँ उसके ऊपर सबकी इच्छा है। ओके फ्रेंड्स, एक चीज जो मैं बताना चाहूंगी आज सब लोगों को वो ये है कि आज मुझसे किसी भी स्टॉक के ना पूछे, उसके लिए मैं फ्राइडेज को आती हूँ। आज जो मैं आई हूँ खास करके रामनवमी के दिन, तो मैं सिखाना चाहती हूँ, इसे सीखकर काम में लीजिए। मार्केट क्या लगता है, कौन सा स्टॉक का क्या व्यू है, ये सब तो हम फ्राइडेज को डिस्कस करते ही रहते हैं। आज हम उस टॉपिक पे डिस्कस नहीं करेंगे। तो आज मैं सिखाने आई हूँ, पूरा जो टाइम है वो सीखने में, समझने में, और उससे रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझसे पूछिएगा, जो मैं टॉपिक सिखा रही हूँ उस पे, राइट। तो सबसे पहले चलिए हम इंट्राडे पे करते हैं। अब इंट्राडे में मैं इसे फिर से सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह ही यूज करती हूँ, सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह ही यूज करती हूँ। इसमें मेरा सबसे पहला प्रिंसिपल क्या है, 9:15 कैंडल वॉच करना, इसका हाई लो ब्रेक करने पे ट्रेड करना विथ स्टॉप लॉस। बहुत बड़ा हो गया तो आई विल इग्नोर. कभी कभी ऐसा सिचुएशन भी होता है कि I can start the trade from 9:20 also, but वो बहुत रेयर केस है। My preferable time is 9:30। उसके बाद मुझे open and low near by, open and high near by, इस टाइप के ट्रेड्स बहुत पसंद है। क्या होता है, मैं ये ट्रेड क्यों बता रही हूँ आपको, लेट अस से ये मूविंग एवरेज है और open and low near by यहाँ पे हो गया। जब प्राइस मूविंग एवरेज से बहुत दूर होती है तो वो वापस एवरेज की तरफ आने की कोशिश करती है, जिसे हम कहते हैं मीन रिवर्टिंग, मीन रिवर्जन। तो छोड़ दीजिए, एवरेज के पास वापस आने की कोशिश करती है। तो यहाँ पे जब मुझे open and low near by मिलता है तो मैं कोशिश करती हूँ कि उसके स्टॉप लॉस, मतलब उसके नीचे थोड़ा एसएल डाल दिया और वहां से प्राइस जो है वो एवरेज के पास आती है, तो मैं पहला काम पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर लेती हूँ, फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाओ या वही लगाओ, प्रॉफिट आ जाएगा, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, या नॉमिनल प्लस माइनस। और इसके ऊपर अगर चला गया तो फिर आई विल वेट. उसके बाद क्या करती हूँ मैं वो भी आपको बताती हूँ, लेकिन फर्स्ट थिंग ये जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि पहला मैं ये लेके आ, बता रही हूँ, फिर उसके बाद आगे की एक और अच्छी चीज इसमें दिखाऊंगी आपको, तो सीखिएगा, देखिएगा। और मेरे सारे सेशंस रिटेल्स के लिए ज्यादा होते हैं, बिकॉज बाकी सब लोग तो सीख सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन रिटेल्स या नोविस ट्रेडर्स अगर ये सब थोड़ा बहुत जान लें, या जिनको अफोर्डेबल नहीं होती है ट्रेनिंग तो उनको ये हेल्प हो जाए, तो मुझे इससे बड़ी क्या खुशी होगी। इसलिए मैं ये सिखाती हूँ, और अगर आपको पसंद आएगा तो not in live comment box but इसको लाइक करके कमेंट करिएगा कि आपको ये टॉपिक कैसा लगा, और साथ में नेक्स्ट लाइव टॉपिक मैं कौन सा लूं, तो फिर मैं आपसे मिलूंगी वापस से। अभी से बता देती हूँ, 23 अप्रैल हनुमान जयंती के दिन, तो उस दिन हनुमान जी की कृपा से, मतलब ये जो अच्छे दिन होते हैं मेरे, तो उन दिन मैं ज्यादा से ज्यादा नॉलेज डिस्ट्रीब्यूट करने के मूड में रहती हूँ। ओके, तो 23 अप्रैल मिस मत करिएगा। तो उस दिन के लिए मुझे बताइएगा आपको कौन सा टॉपिक है जिसमें मेजोरिटी आएगी, वही मैं देखूंगी। ओके, तो यहां से जब हम चले और ये ऊपर चला, दो ढाई बजे तक जो भी रेट होगा वो मेरा कट ऑफ रेट होगा। उसके नीचे प्राइस चला गया या उसके ऊपर चला गया, मतलब वो मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा। उसके नीचे जो भी है क्लोज पोजीशन इंट्राडे है तो स्ट्रिक्टली इंट्राडे ही रहेगी, वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होती है। ये बात ध्यान रखिएगा। बहुत लोग ऐसा करते हैं और ये सबसे बड़ी गलती है कि अगर उसमें मुझे लॉस हो रहा है तो मैं उसे कैरी फॉरवर्ड करके नेक्स्ट डे ले जाती हूँ। नहीं, वो गलत है। आपने इंट्राडे का प्लान किया है तो इंट्राडे ही एग्जिट करें, बिकॉज आज जिसका भाव नहीं आया कल आ जाएगा, उसकी कौन सी गारंटी है। कल का कल फिर देखेंगे। और अगर ऐसा रोज हो तो इंट्राडे छोड़ दीजिए, कहीं ना कहीं कुछ गलती है। मेरा ये मानना कि ट्रेड छोड़ देना, मार्केट छोड़ देना बेटर है रोज रोज लॉस करने से, राइट। यहाँ कोई भी बिजनेस हमेशा प्रॉफिट नहीं देगा, हमेशा लॉस नहीं देगा। ऐसा नहीं है मुझे लॉस नहीं होता, बट स्टॉप लॉस ही मुझे बचाता है। और मेरा जो रूल, अगर इंट्रा है तो इंट्रा में ही निकलना है, और पोजिशनल है तो जैसा टाइम फ्रेम है उसके अकॉर्डिंग।
अभी मान लो यहाँ पर मैं टॉप में हूं और मुझे open and high near by मिल जाता है, तो आई एक्सपेक्ट द प्राइस कि वो ईएमए के पास आए, तो यहाँ पे मेरी आधी प्रॉफिट बुक हो जाएगी। बाकी अगर इसके नीचे गया तो कंटिन्यू, अगर यहाँ से रिवर्स करके फिर ऊपर गया तो पोजीशन कट या ट्रेडिंग स्टॉप लॉस, जैसा जिसको जो ट्रेडिंग टेम्परामेंट है। ओके, तो चलिए अब हम आपको चार्ट दिखाते हैं। अब सबसे पहला, ठीक है, ये आपके सामने क्या टाइम है, नाइन फिफ्टीन। नाइन फिफ्टीन लो, गैप अप ओपन हाई मुझे बहुत पसंद है, फिर मैं साढ़े नौ का इंतजार नहीं करती। रीजन, ये मेरी फेवरेट कैंडल है, gap up open high. Global markets में कुछ तो ऐसा हुआ था कि जिसके वजह से मार्केट गैप अप हुआ, कोई पॉजिटिव न्यूज आई थी कोई भी, तो गैप अप ओपन हुआ। गिफ्ट निफ्टी पॉजिटिव थी अच्छी खासी, इस वजह से ओपन हुआ गैप अप। तो फिर टिका क्यों नहीं, हाई क्यों बना दिया और वहीं से करीब करीब सेलिंग आ गई। सिर्फ तीन पॉइंट का तो फर्क है ऊपर, यहाँ पे देखिएगा आप ओपन हाई के सिर्फ तीन पॉइंट का तो फर्क है। ऐसा क्या हो गया कि ये इमीडिएटली गिरना चालू हो गया? तो इसमें तो मैं नौ बीस पे भी ट्रेड ले सकती हूँ अगर गैप अप ओपन हाई है तो, फिर मैं क्यों साढ़े नौ तक वेट करूं। लेकिन अगर गैप अप ओपन हाई नहीं है तो फिर मैं साढ़े नौ तक का वेट करूंगी। ओके, तो यहाँ पे ट्रेड लिया, आपका मीन के पास आ गया, पार्ट प्रॉफिट बुक, उसके बाद वेट करते हैं, राइट। यहाँ पे कुछ नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं, ये देखिए नाइन फिफ्टीन कुछ नहीं है, ना ओपन हाई ना open low. Again gap up open high, क्या कहते हैं, नाइन ट्वेंटी ट्रेड लो, स्टॉप लॉस इसके ऊपर हिट हुआ है नहीं हुआ है, पार्ट प्रॉफिट एग्जिट, कुछ भी होने दो, घर नहीं लेके जाऊंगी इस पोजीशन।
यहाँ पे भी हुआ है गैप अप ओपन हाई, 920 को ही ट्रेड ले लूंगी, बट स्टॉप लॉस हिट हो गया। यहाँ क्लोज दिया, स्टॉप लॉस हिट, हिट तो हिट, खत्म बात, वापस से कोशिश नहीं करूंगी। अब ये देखिए कि मेरा जब पैसा आता है तो ठीक आता है, या का या ट्रेड नहीं मिलता है, लेकिन जब लॉस होता है तो कोई बहुत बड़ा लॉस नहीं होता, राइट। अब यहाँ पे ना ओपन हाई है ना ओपन लो है, सो नो ट्रेड। ये सब नहीं देखती मैं। Gap down open low, sorry gap down open high मैं नहीं लूंगी, क्योंकि गैप डाउन में मैंने, मुझे क्या चाहिए, gap down open low, because price average से बहुत दूर है, वो मीन रिवर्टिंग करेगी, जो नहीं हुआ है पिछले दो दिन से। कल का मेरा यही एक फिर से देखना रहेगा कि अगर वो गैप डाउन ओपन लो करेगी, गैप अप ओपन लो करेंगे तो फिर ऑटोमेटिक इसके पास ही एवरेज के पास ही खुलेगा, लेकिन अगर गैप डाउन ओपन लो हुआ तो फिर मेरे पास ये चांस है ना यहाँ तक का ट्रेड लेने का। तो इस तरह से मैं इस ट्रेड को लेती हूँ विथ गैप अप और gap down. EMA moving average है, देखिए आपको पिछला भी दिखा देती हूँ जितना आपको देखना है, बैक टेस्ट आपके साथ। अभी यहाँ पे गैप अप ओपन हाई है, साढ़े नौ तक वेट करना बनेगा क्योंकि यहां से ये बहुत कम प्लेस है, राइट। उसके बाद इसका लो टूटेगा तब हम ट्रेड करेंगे, जो करीब यहाँ पे टूटा, राइट। स्टॉप लॉस ईएमए, कुछ बोलने की जरूरत है? देखिए इसमें से आप खुद इसको करेंगे ना। अभी ये ओपन हाई है, गैप अप ओपन हाई, लेकिन कुछ नहीं मिला, थोड़ा गया ही है। क्या ये गैप अप ओपन हाई है? नहीं है, छोड़ दो। Gap up open high near by मैं ज्यादा से ज्यादा पंद्रह बीस पॉइंट पच्चीस पॉइंट निफ्टी में समझ लीजिए। और दूसरी बात, इसने पहले ही पंद्रह मिनट में अपना ईएमए टच कर दिया और पास में भी इतना ज्यादा है कि मेरे काम का नहीं है, राइट। ये देखिए यहाँ पे गैप अप ओपन हाई मेरे काम का है, नौ बीस पे ही ट्रेड ले लूंगी, बट एसएल हिट हो गया, हो गया तो हो गया। बोलना बहुत आसान है कि मुझे बंद के ऊपर देखना चाहिए। भाई जब लाइव मार्केट चलता होता है ना तो हार्ट बीट्स आप जानते हो आपकी भी तेज होती है, तो आप फिर यहाँ पे जाके करोगे। मेरा सिस्टम है, मैं सिस्टम में ट्रेड डाल के रख देती हूँ और वो हिट तो hit. Gap up open high, लेकिन एवरेज पास में ही है, इसलिए I will wait for nine thirty. तो नाइन थर्टी इसका लो थोड़ा मजा नहीं आ रहा है, वेट करते हैं। फिर जैसे ही यहाँ आया इसके नीचे नहीं समझ में आ रहा है तो छोड़ दो भाई, जरूरी है ट्रेड करना? नहीं करना, नहीं करना। मैं तो बोलती हूँ महीने में दस दिन भी ट्रेड मिल जाए या छह सात आठ दिन भी ट्रेड मिल जाए और उसमें से छह सात बार भी आप सही पड़ जाओ, मतलब सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी अगर आपका ठीक जाए तो इनकम तो थोड़ी हो ही जाएगी ना। देखिए बहुत बड़ी लालच मत करिएगा। देखिए ऐसा ये है गैप अप ओपन हाई, क्या कहते हैं इसमें, और डिफरेंस देखिए ईएमए के और इसके बीच का डिफरेंस देखिए, अच्छा है ना। आप मुझे कहेंगे आरएसआई भी सेवेंटी के ऊपर है, ये है वो है, ठीक है ना। नाइन आपको कंफर्टेबल नहीं है तो नाइन थर्टी पे कीजिए, कंफर्टेबल है तो नाइन ट्वेंटी पे कर लीजिए। ओके, एसएल हिट हुआ नहीं हुआ, मीन के पास आया, पूरा नहीं आया, position cut, I will not take it home, कल की कल देखेंगे। तो क्या ऐसा गैप डाउन ओपन लो भी मिला है? चलिए देखते हैं कि गैप डाउन ओपन लो मिला है क्या। अभी तक यहां तक नहीं दिख रहा है, ये है लेकिन ये ओपन लो नहीं है। देखिए बोलना बहुत आसान है कि मैं ये ले सकती थी, इसका एक्सपेक्टेशन था, ये था वो था, बोलना बहुत आसान है, राइट? क्योंकि राइट हैंड साइड का पिक्चर बन चुका है, इसलिए जब रियल में होते हैं ना तो पता है कैसी क्या क्या हालत होती है। ट्रेड लेने के बाद जब हालत होती है तो ऐसा नहीं है कि मेरे साथ नहीं होती, मेरे साथ भी होती है। देखिए कहीं नहीं, इन दिनों में मार्केट ने दिया ही नहीं। तो चलिए डेली में देखते हैं कि कहाँ पे गैप डाउन ओपन लो दिखे अपने को, वहां पे हम ट्राई करते हैं जहां पे हमें गैप डाउन ओपन लो मिले। यहाँ पे मिला है, तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, मैं ऐसे वर्टिकल लाइन बना देती हूँ।
ऐसे वर्टिकल लाइंस बना देती हूँ। It's not gap down, it is gap up only, but open and low. Let us see कैसी सिचुएशन है। जाते हैं पंद्रह मिनट में, और मैंने लाइन क्यों बनाई है, इसलिए कि मुझे ढूंढना नहीं पड़े एग्जैक्टली डेट क्या है। अपने आप देखिएगा वो लाइन दिख जाएगी मुझे। कितनी पीछे गई है मुझे नहीं मालूम भाई, कितनी पीछे है, और देख लेते हैं, थोड़ा कंप्रेस करके देख लेते हैं। ये देखिए अपने आप दिख गई। क्या कहते हो friends? Gap up open high है, गैप डाउन होता तो मजा आ जाता ना। जैसे ये gap, gap down open high है, ये गैप अप ओपन हाई है, दोनों ये भी खतरनाक है। इसको मैं ट्रेड नहीं करूंगी चाहे कुछ भी हो जाए। क्यों? रिवर्स खेल गया ये, भले ही RSI थर्टी के नीचे कुछ भी है, मैं इसे नहीं ट्रेड करूंगी तो नहीं करूंगी भाई। कॉन्फिडेंस नहीं है तो फिर नहीं होगा मुझसे, ये वाला होगा मुझसे, राइट? तो फ्रेंड्स मुझे लग रहा है कि कहीं कहीं आप लोग को मजा तो आया होगा थोड़ा बहुत इस चीज को। और मैं इसे निफ्टी में ही यूज करती हूँ, मैं इसे इंट्राडे के लिए निफ्टी में ही यूज करती हूँ। Got it? चलिए अब मैं आपको एक और चीज इसमें ऐड करती हूँ। मैंने कहा था ना मैं एक और चीज ऐड करूंगी, तो चलिए आपको ऐड करके दिखाते हैं। ओके, जब यहाँ से प्राइस गिरता है, यहाँ आता है, तो मैं एक और इंडिकेटर इसमें ऐड करती हूँ, moving average. And this is again purely purely for Nifty, Nifty के अलावा कुछ नहीं। और इंट्राडे मतलब प्योरली इंट्राडे फिफ्टीन मिनट्स। उसके बाद जो दूसरी चीजें होंगी वो अलग होंगी, जो मैं आपको बाद में बताऊंगी। आप कोई भी मूविंग एवरेज ले सकते हो, एक्सपोनेंशियल ले सकते हो, सिंपल ले सकते हो। मैं एक्सपोनेंशियल ले रही हूँ क्योंकि मुझे एक्सपोनेंशियल की आदत है। और यहाँ पे मैं उसका पैरामीटर चेंज करके 200 कर दूंगी और कलर रेड कर देती हूँ जिससे क्लियरली दिखे। ओके, तो फ्रेंड्स जब ये ब्रेकडाउन होता है तो इसका पहला टारगेट क्या कहते हो? जब ये ब्रेकडाउन होता है और यहाँ पे मैंने पार्ट प्रॉफिट बुकिंग की थी, मैंने आपको पहला जो एग्जाम्पल दिखाया था, तो फिर उसके बाद मेरा सेकंड एक्सपेक्टेड टारगेट ये होता है और स्टॉप लॉस जैसे ही इसके नीचे आया मेरा स्टॉप लॉस इसके ऊपर आ जाएगा और फिर I will be waiting for this target. उसके बाद अगर आप बुक किए तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे तो आपका कटना ही कटना है पोजीशन। लेकिन अगर यहाँ पे पार्ट प्रॉफिट बुक कर ली, यहाँ पे पार्ट प्रॉफिट बुक कर ली तो मजे ही है। देखिए जब भी यहाँ से टूटा है ये आया है। अब अगर मान लो कल गैप डाउन ओपन लो खुलता है और तो मेरा फर्स्ट टारगेट ये होगा स्टॉप लॉस के साथ में, स्टॉप लॉस उसके नीचे, फर्स्ट टारगेट ये होगा, यहाँ पे पार्ट प्रॉफिट बुकिंग होगी। ऑप्शंस में काम करने का, छोटा ऑप्शंस, स्मॉल ऑप्शंस, बड़ा, और उसमें भी स्टॉप लॉस लगाने का, इंट्राडे में एग्जिट, ऑप्शंस एटीएम या ओटीएम या वन लेग ओटीएम जो आपको ठीक लगे, बहुत फार ओटीएम में मत जाइएगा। एक्सपायरी डे है तो नेक्स्ट एक्सपायरी ट्रेड करने की कोशिश कीजिए। जनरली आजकल एक्सपायरी डेज का ट्रेडिंग जो है बहुत रिस्की है, मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि एक्सपायरी डे के अंदर आपका अलग ही डिसिप्लिन चाहिए, अलग ही तरीका चाहिए, क्योंकि रोज एक्सपायरी है माय फ्रेंड्स, रोज एक्सपायरी। और लास्ट वीक में एक दिन मिड कैप निफ्टी ने, एक दिन सेंसेक्स ने, ऐसा करके इतना बुरा हाल किया है कि काफी लोगों की हालत बहुत खराब है। तो इसका तरीका, इसके ऊपर मैं एक वीडियो लेके आऊंगी इन डिटेल, एक्सपायरी ट्रेड्स कैसे करने चाहिए, बहुत ही लिमिटेड अमाउंट के साथ में, इतना लिमिटेड कि अगर वो पूरे महीने में भी अब अगर आपका ट्रेड नहीं पकड़ में आए तो आपको कोई बहुत बड़ा लॉस ना हो। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ, उसमें पार्ट प्रॉफिट, और सेकेंड टारगेट ये, और पार्ट प्रॉफिट बुक्स चाहो तो जीरो कर लो फुल प्रॉफिट बुक करके। अगर ये रैली मिलती है तो देखने में बहुत छोटी लगती है, राइट? क्या कहते हैं, यहां से अगर मैंने पकड़ा है, या समझो यहां से भी पकड़ा है, बाईस पांच सौ से लेके अगर बाईस तीन सौ मतलब दो सौ पॉइंट सेम डे निफ्टी में मिल जाए, भाई क्या कहते हो? फिर भी अगर हम कहें नहीं हम यहाँ पे और देख सकते हैं, मैं तो फिर भी 200 तक खड़ी हो गई, लेकिन आप में से सच्ची बताइए कितने लोग इतने पॉइंट के लिए खड़े हो सकते हैं कि 100% यहीं पे प्रॉफिट बुक कर लेंगे? कितने लोग हैं यहाँ पे? मुझे उसका जवाब चाहिए कि वो यहाँ तक वेट करेंगे ही करेंगे। अज्यूम करो राइट हैंड साइड की पिक्चर आपके सामने नहीं है। यस, ये मैं सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट्स पे यूज करती हूँ और ये सिर्फ निफ्टी पे ही कर रही हूँ, बाकी के लिए मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया है फॉर दिस थिंग। जिस चीज के लिए ट्राई किया है वो आप लोग को सिखाऊंगी, मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, पहले मैं एक चैप्टर कंप्लीट कर लूं। बताइए कितने लोग वेट करते 200 पॉइंट, मतलब यहाँ तक के लिए जहां मेरा कर्सर है, जबकि रिजल्ट आ गया 11 बजे तक ही, राइट? तो मार्केट जब पैसा देने आता है तो लेने के लिए हम तैयार नहीं होते, और मार्केट लेने के लिए आता है तो हम खुशी खुशी खड़े आराम से कि हाँ भाई लेके जा, मैं खड़ा हूं, अभी पोजीशन नहीं कट करूं, तो ये गलत चीज है ना। So friends, this is, I hope it is a very small trick और आप लोग को पसंद भी आया होगा। आप ये भी कह सकते हो यहाँ भी है, ये भी है, वो भी है, बोलना बहुत आसान है, it's not so easy. Okay, अब मैं आती हूँ 61 EMA, 61 EMA। हाँ, किसी ने मुझे पूछा प्रीमियम भी डीके हो जाएगा, इंट्राडे है, कितना डीके हो जाएगा? अगर आप प्रीमियम डीके की बात कर रहे हैं तो डेल्टा भी तो आपको सपोर्ट कर रहा है ना फॉल में, तो कितना प्रीमियम डीके हो जाएगा? हम्म, अब इसी को मैं अवरली में लेके आती हूँ और ये अवरली में भी काम करता है। आपको एक स्टॉक दिखाती हूँ, एक क्या कई दिखा दूंगी। कौन कौन, लेट्स से, क्या कहते हो, इट वर्क्स। और उसके साथ अगर मैंने 200 मिक्स किया, इसको मैं क्रॉसओवर की तरह यूज नहीं करती हूँ, इसे मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह यूज करती हूँ। क्या कहते हैं, विथ ओपन लो और चल सकते हैं हम। बाकी जो भी आपको सिखाया है उसको मिक्स करिएगा, उसको छोड़िएगा मत, मैंने ये सिखाया हुआ है। RSI नेगेटिव डाइवर्जेंस, राइट, तो part profit keep on booking, नहीं तो ये ट्रेलिंग आपका स्टॉप लॉस चलता रहेगा, यहाँ हिट हो जाएगा। फिर आप इस बोलोगे नहीं मैं तो यहाँ तक करूंगा, फिर वो वापस, तो ये क्या राइट हैंड साइड की पिक्चर आपको दिख रही है ना, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। लेकिन अभी यहाँ पे मैंने आगे नहीं बढ़ाया तो आपके पास भी राइट हैंड साइड की पिक्चर नहीं है। अभी ऐसी सिचुएशन में जो ट्रेड अगर आपने यहाँ लिया है तो अपने आप से आपके पास से निकल जाएगा। और फिर देखो, राइट, तो ये में जो है एज अ सपोर्ट और रेजिस्टेंस 61 मिनट्स 1 आवर काम करता है। और तो और अब आपको फिर से एक और चीज दिखाती हूँ, डेली, डेली में भी देखिए, है ना, क्या कहते हैं, ये बहुत ठीक है। जैसा मैंने कहा 100% तो कोई फुल प्रूफ सिस्टम होता नहीं है। ये जो जगह है ये परेशान करती है, बिल्कुल करती है। कोई भी स्टॉक इसमें ले सकते हैं। लेटेस्ट से हम लेते हैं, इसमें स्टॉक्स आप मत पूछिए, मैं बताऊंगी अपने हिसाब से जो चाहिए वो ले लेती हूँ। व्हाट से माय फ्रेंड्स, अगर मान लो यहां से कहीं से अपनी बाइंग हुई है तो क्या कहते हो, और यहां पे हम निकल गए, तो ये भी तो एक अच्छा रनअप है ना। साथ में यहाँ पे आपको नेगेटिव डाइवर्जेंस है, ओके। तो इन सब चीजों को मिक्स करके क्या हम ट्रेड ले सकते हैं? अच्छा, बहुत बार तो मैंने इनको वीकली में भी सपोर्ट का काम करते हुए देखा है, weekly, monthly, overall all time frames में ये काम करते हैं। अब यहाँ पे आके तो ये बहुत दूर चला गया ना, मैं इसको यहाँ तक का वेट करूं तो नहीं चलेगा, इसलिए इनको लोअर टाइम फ्रेम पे ही रखें तो ठीक रहता है। व्हाट से फ्रेंड्स, क्या दूं इससे ज्यादा? इसके नीचे आया, इसको साथ में थोड़ा सा एक और यूज करना चाहें तो बहुत अच्छा रहेगा। जिसको चार्ट्स आता है इसको साथ में यूज कर लीजिए। ओके, और फिर चलिए, क्या लेवल है ये, है ना? फिब बेस्ड मूविंग एवरेज, इसके बेस पे आप, अगर आप ऑप्शंस के जानकार हैं, लेकिन ट्रेड छोटा छोटा करके प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। इसे आप लोग ट्राई करिएगा। और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, मैं आप लोग को एक होमवर्क दे रही हूँ, इसको प्रैक्टिस कीजिए लिक्विड स्टॉक्स में, इलिक्विड स्टॉक्स में नहीं, लिक्विड स्टॉक्स में प्रैक्टिस कीजिए और फिर मुझे कमेंट बॉक्स पे लिखिए क्या ये वर्क करता है। प्लस निफ्टी में जैसा मैंने आपको बताया, बताइएगा क्या ये वर्क करता है, राइट। देखिए निफ्टी मंथली, अब यहां पर आपको एक चीज और बताना चाहूंगी, ये फिब रेशियो, तो ये फिब रेशियो के पास से ही ये घूमा है। ये बॉटम का लिया था क्योंकि ये फॉल बड़ा था, चाहूं तो यहां से भी ले सकती हूं, ये वाले फॉल से भी, राइट। और अगर मैं ये वाले फॉल से लेती हूँ तो भी वही प्लेस आती है, मतलब क्लस्टर है, राइट। सपोर्ट फिब लेवल का भी आ गया, यहां से टूट के वापस इसके ऊपर आता है मंथली में, तो भी हम कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मेरा मूविंग एवरेज 61 EMA काफी सालों से मैं यूज कर रही हूँ, और निफ्टी में तो इसे करते करते मुझे इतना मजा आने लग गया है 15 मिनट्स में कि मुझे रोज ट्रेड नहीं चाहिए, सिंपल है, लेकिन जिस दिन होगा मैं थोड़ा ट्रेड ले लेती हूँ। Okay so friends, I hope आप लोग को मेरी ये स्ट्रैटेजी तो पसंद आई होगी। Let me see if I have any questions.
मैं क्रॉसओवर्स यूज नहीं करती हूँ, मैं इसे purely purely as a supporter resistance ही यूज करती हूँ। रीजन ये है कि क्रॉसओवर्स में बहुत टाइम ऐसा होता है कि लैगिंग इंडिकेटर बन जाता है, क्रॉसओवर देता है या इसके ऊपर नीचे जाता है तो वो लैगिंग इंडिकेटर का काम कर जाता है। अगर मैं इसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में यूज करूं, या जिस तरह से ये वाला जो मैंने ट्रेड बनाया है, ये लैगिंग नहीं है, ये लीडिंग बन जाता है, मुझे टारगेट बेस पे बन जाता है। तो वो जो चीज आती है वो इतनी मजा आती है करने में कि मैं आपसे क्या कहूँ। तो इसलिए मुझे ये जो चीजें हैं बहुत पसंद है। देखिए, हर मार्केट सिनेरियो रोज तो मेरा नहीं होता, ना ही किसी और का होता है कि हमें रोज ही प्रॉफिट आ जाए। किसी की रिक्वेस्ट आई है कि bank nifty को भी ट्राई करें, चलिए bank nifty भी ट्राई करके देख लेते हैं। मैंने कभी किया नहीं है इसलिए फिर भी आपको बताती हूँ। देखिए चांस है यहाँ पे ओपन और कोई खास फर्क, हाँ ओपन और लो नियर बाय है, ट्वेंटी पॉइंट्स का फर्क है। और इसको टच तो नहीं किया, लेकिन जाते जाते अगर मैं निकल के भी जाती हूँ तो कोई बहुत बड़ी प्रॉफिट तो नहीं आई है। सेम चीज यहाँ पे भी एसएल हिट हो गया। देखती हूँ पिछले में और कहीं पे भी नहीं हो रहा है ना। ये गैप अप ऊपर है, मुझे नीचे चाहिए, गैप डाउन चाहिए, गैप डाउन के साथ ओपन हाई चाहिए। यहाँ पे बीच में है 945 पे, नहीं आया ना मजा? क्या कहते हो, नहीं आया ना मजा? ये एक दिन अगर किसी को मिल भी गया तो फ्रेंड्स ऐसा क्यों करते हैं हम कि हमको जिसमें चाहिए उसी में ट्रेड करना है, जिसमें ट्रेड मिले उसमें करिए। और कोई स्टॉक देखिए, मारुति ट्राई करते हैं, क्या मारुति में काम करता है? ऐसे ट्राई करके देखिए, थोड़ा सा बैक टेस्ट रन टेस्ट करके देखिए कि कहीं पे वो ऐसे काम करता है क्या, गैप अप गैप डाउन, यहाँ पे इसके नीचे ओपन हुआ तो कभी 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 कोई मिलेगा, कभी कोई मिलेगा, करिए। अदरवाइज नहीं मिल रहा है तो छोड़ दीजिए। जबरदस्ती ये गलत बात हो जाती है कि मुझे इसी में से ट्रेड निकालना है। व्हाट से माय फ्रेंड्स, देखिए जो मुझे निफ्टी में मिल रहा है उतनी क्लैरिटी मुझे किसी में अभी तक नहीं मिली है। अगर आपको सेम क्लैरिटी मिलती हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं उसे ट्राई करूंगी और फिर से एक डिटेल्ड वीडियो इसके ऊपर बनाकर आपके सामने लेके आऊंगी। और आपको अगर कोई क्वेश्चन है मुझसे तो पूछिए, बट रिलेटेड टू जो मैंने आज सिखाया है उसी के ऊपर। पहले ये बताइए, मजा आया आज सीखने का? नया टॉपिक अच्छा सा? हाँ, लोगों को अल्टीमेटली तो ऑप्शंस के साथ ही चाहिए। चलो अभी हम यहाँ पर ट्रिपल लेआउट बनाते हैं। ओके, चलिए बना देते हैं आपके लिए। और निफ्टी, लेकिन कौन सा चाहिए? देखिए अभी तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगी, उसका रीजन है ये वाला कौन सा डेट है ये, चलिए नाइन्थ अप्रैल है, तो मैं आपको मंथली वाले पे दिखाती हूँ। Twenty two five hundred Nifty twenty two five hundred put twenty five. Okay, ये जो डेट है मार्केट नीचे आया है और ये पुट है, तो ये कौन सा डेट है? Ninth April, one second, fifteen minutes, EMA ninth April, fourth April, fifth April, eight April, बाद में आया पुट बड़ा है, लेकिन ये मंथली का है ना, इसलिए आपको उतना मजा नहीं आएगा। अगर उसी के पास का एक्सपायरी का देखा होता तो शायद आपको ज्यादा मजा आता, बिकॉज जो फॉल थी और थी उसके हिसाब से ये अच्छा बैठता था। तो ऑप्शंस के साथ अप्रैल टेन नाइन, ये देखिए पहले नीचे आया, जैसे ये भी गया, एसएल हिट नहीं किया था और फिर बाद में नीचे गया। ये देखिए जैसे जैसे मेरा कर्सर यहाँ पे मूव हो रहा है, ये भी यहाँ पे मूव हो रहा है। एसएल हिट नहीं किया, वापस आया, कवर करके आपको देखे गया। ज्यादा पॉइंट्स नहीं मिले लेकिन मिले थोड़े से। अगर यही चीज यहाँ पे होती तो थोड़ा ज्यादा मिल जाता। दैट्स व्हाट ये कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो। फ्यूचर्स ज्यादा बेटर रहेगा विद अ हेज, बट घर नहीं लेके जाना पोजीशन, स्टॉप लॉस के अलावा ट्रेड मत करना, छोटा छोटा ट्रेड्स। ओके, RSI बस इसीलिए थोड़ा काम कर लेते हैं क्योंकि अगर मान लो ये इसके नीचे आ गया, अभी जो पूछ रहे हैं मुझसे RSI इसमें कैसे काम करता है, चलिए कभी-कभी ऐसा मौका मिलता है कि मुझे ओपन हाई के साथ में ये मिल गया और मैंने ट्रेड ले लिया और फिर वो देखिए जैसे ये है, ये मिल गया और ये RSI 30 के नीचे आ गया, मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है और मैं उसके लिए वेट कर लेती हूँ कि भाई जब तक वो वापस या तो 30 के ऊपर नहीं आए तब तक मैं इसे होल्ड करूं। बस इतना ही काम करता है इसमें RSI। इससे ज्यादा मैं RSI को डिटेल में इसमें अभी नहीं सिखाऊंगी। एडवांस वर्जन में अगर आपको ये पसंद आएगा और आप इस पे मुझे क्वेरीज पूछोगे तो। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप आपने ये सब एंजॉय किया होगा और फिर से 23 अप्रैल को मिलेंगे लाइव सिखाने के लिए इसी टाइम इसी समय, ट्यूसडे है। थैंक यू, बाय, रामनवमी की बधाई हो। Thank you.